बिहार के सरकारी स्कूल में पढ़ाने वाले शिक्षक अब जीन्स पैंट में और कुर्ता पायजामा में बच्चे को पढ़ाने नहीं जा पाएंगे। आपने बिल्कुल सही सुना, एक नया आदेश जारी किया है वैशाली जिले के शिक्षा पदाधिकारी ने और उन्होंने कहा है कि जो मास्टर साहब जीन्स पैंट और टी शर्ट पहनकर जाते हैं कक्षा में पढ़ाने, जो मास्टर साहब कुर्ता पायजामा पहनकर जाते हैं बच्चों को पढ़ाने, उससे शिक्षकों की नकारात्मक छवि बनती है। और इसीलिए अब ये आदेश दिया गया है कि शिक्षक लोग जीन्स पैंट में, टी शर्ट में, कुर्ता पायजामा में पढ़ाने के लिए नहीं जा सकते हैं। अब सवाल यह कि जब वो लोग जीन्स पैंट नहीं पहन सकते हैं तो पहनेंगे क्या? तो जो शिक्षा पदाधिकारी साहब हैं उन्होंने इस बात का वर्णन भी किया है कि जो शिक्षक हैं अगर उनको पढ़ाने जाना है तो फॉर्मल पैंट और हाफ शर्ट या फुल शर्ट पहनकर ही वो बच्चों को पढ़ाने जाएंगे। मतलब ये कि अब शिक्षक विद्यालय में एक फॉर्मल कपड़ा पहनकर जाएंगे, वो जीन्स और टी शर्ट वाला दौर खत्म हो गया। आपको पता है बीते दिनों लखीसराय में क्या हुआ था, गए थे साहब एक चेकिंग करने के लिए विद्यालय में और मास्टर साहब कुर्ता पायजामा पहने हुए थे, उनके कंधे पर एक गमछी भी था। साहब गुस्सा गए और उनको बहुत लताड़ लगाया। उसके बाद तमाम सफाइयों का दौर चला। ये, ये कहा गया साहब की तरफ से कि देखिए वहां पढ़ाई नहीं हो रही थी और उसके बाद उनका ड्रेस भी कुर्ता पजामा था नेता वाला, इसीलिए हमको गुस्सा आ गया तो बोल दिए। लेकिन उसके बाद अब ये नई खबर आई है कि वैशाली के नए जो जिला शिक्षा पदाधिकारी आए हैं उन साहब ने एक नया फरमान जारी किया है और फरमान ये है कि जो शिक्षक हैं वो शिक्षक अब फॉर्मल कपड़ा पहनकर ही विद्यालय में पढ़ाने जाएंगे। शिक्षा पदाधिकारी के अनुसार देखिए जो शिक्षक होते हैं वो मार्गदर्शन करते हैं बच्चों का, और अगर वो जीन्स वीन्स पहनकर पढ़ाते हैं और उनका इंटरनेट पर वीडियो वायरल हो जाता है तो उनकी छवि नकारात्मक जाती है और लोगों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। इसीलिए जो नए शिक्षा पदाधिकारी हैं उन्होंने ये कहा है कि देखिए अब आपको फॉर्मल पैंट पहनना है और फुल या हाफ शर्ट पहनकर ही आप विद्यालय में पढ़ाने के लिए जा सकते हैं। अभी आप अपने स्क्रीन पर वो पत्र लिख रहे हैं जिसमें पदाधिकारी साहब ने यह आदेश जारी किया है। पत्र में लिखा हुआ है कि उपर्युक्त विषयक अंकित करना है कि प्रायः सोशल मीडिया में विद्यालय में पठन पाठन की अवधि में शिक्षकों द्वारा कुर्ता पायजामा, जींस टी शर्ट आदि पहनकर कक्षा संचालन करने से शिक्षकों की एक नकारात्मक छवि प्रदर्शित हो रही है। उसके बाद लिखा हुआ है कि उल्लेखनीय है कि शिक्षकों की समाज निर्माण एवं छात्र छात्राओं के चरित्र निर्माण में अहम भूमिका होती है। यह न केवल विद्यालय में बल्कि विद्यालय अवधि के पश्चात भी छात्र छात्राओं हेतु मेंटोर की भूमिका में होते हैं। मतलब जो नए जिला के शिक्षा पदाधिकारी साहब हैं वो कह रहे हैं कि शिक्षक सिर्फ विद्यालय में गुरु नहीं होता है, शिक्षक विद्यालय के बाहर भी गुरु होता है। और जब इंटरनेट पर आप लोग का वीडियो कुर्ता पैजामा में या जीन्स टी शर्ट में वायरल होता है तो एक नकारात्मक छवि बनती है। और इसीलिए अब नया आदेश लाया गया है वैशाली जिले में कि वहां के सारे शिक्षक जो हैं अब फॉर्मल कपड़ा पहनेंगे, वो फॉर्मल पैंट पहनेंगे और फुल या हाफ शर्ट में से कोई भी वो चुन सकते हैं उस सीजन के हिसाब से, लेकिन उनको फॉर्मल पैंट पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके अलावा साफ साफ लिखा हुआ है कि कोई भी शिक्षक कुर्ता पायजामा पहनकर जींस टी शर्ट पहनकर विद्यालय में नहीं जा सकता है। और ये सारा पत्र प्रारंभिक और माध्यमिक जो विद्यालय होता है उनके प्रधानाध्यापकों को और उनके शिक्षकों को भेज दिया गया है। प्रिंसिपल साहब और टीचर साहब लोग को यह आदेश दे दिया गया है कि अब आप लोग कक्षा में कुर्ता पजामा पहनकर नहीं आएंगे। लखीसराय वाले मैटर से इसका कनेक्शन इसीलिए भी हो सकता है क्योंकि लखीसराय के साहब ने शिक्षक को इसीलिए डांटा था क्योंकि वो कुर्ता पजामा और गमछा पहनकर कक्षा में थे और उसके बाद इस बात पर बवाल हो गया कि आप कौन होते हैं किसी टीचर के ड्रेस को डिसाइड करने वाले। एक धड़ा ऐसा था जो कह रहा था कि शिक्षक चाहे तो कुछ भी पहन सकता है, और एक धड़ा ऐसा भी था जो ये कह रहा था कि अगर बच्चों का ड्रेस तय किया गया है तो शिक्षकों का भी कोई ड्रेस हो, क्योंकि शिक्षक कुछ भी पहनकर कक्षा में आ जाते हैं। उसी के मद्देनजर शायद वैशाली के जो शिक्षा पदाधिकारी साहब हैं उन्होंने नया आदेश जारी कर दिया है और उन्होंने कहा है कि अब आप कुर्ता पजामा में, जींस टी शर्ट में क्लास में नहीं आ सकते हैं। आपको अगर क्लास में आना है तो फॉर्मल पैंट और फुल या हाफ शर्ट पहनकर ही आना है। बहरहाल अभी सिर्फ ये वैशाली जिला में लागू किया गया है, हो सकता है कि पूरे बिहार में लागू कर दिया जाए। अगर बिहार में लागू होगा तो आपको हम आकर बताएंगे। आपको ये खबर सुनकर कैसा लगा? आप जो नए जिला के शिक्षा पदाधिकारी साहब हैं उनके बारे में क्या सोचते हैं, उनके इस डिसीजन के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। मेरा नाम prashant rai है और खबरों के लिए आप Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।